Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MCC ने डेट वाइज शेड्यूल जारी कर दिया है, तो आज इस वीडियो में हम डेट वाइज शेड्यूल भी देखेंगे, साथ साथ State का शेड्यूल भी यहाँ देखेंगे। हालाँकि एनएमसी ने अभी State का शेड्यूल जारी नहीं किया है, एनएमसी द्वारा State का शेड्यूल जारी किया जाता है, जिसमें ऑल इंडिया के साथ साथ State का भी शेड्यूल रहता है। वो अभी एक दो दिन में जारी हो जाएगा, लेकिन मैं प्रीवियस Counselling के अकॉर्डिंग वो आपको बता देता हूं कि State का क्या शेड्यूल रहेगा, कब से कब तक registration रहेंगे और कब से कब तक State की लास्ट डेट रिपोर्टिंग रहेगी। तो MCC के साथ साथ हम State की Counselling के बारे में भी बातचीत करेंगे यहाँ पर। तो मेनली ऐसा होता है, जो MCC की Counselling होती है उसके चार राउंड होते हैं और हर एक राउंड में 20 डेज का समय दिया जाता है, यानी कि ये टोटल Counselling 75 डेज में कंप्लीट हो जाएगी। इसमें जो लास्ट डेट रिपोर्टिंग होगी वो रिपोर्टिंग होगी 30 अक्टूबर 2024, यानी कि 30 अक्टूबर को लास्ट डेट रहेगी। इसके बाद MBBS के कोई admission नहीं होंगे। ये बात अलग है कि अगर कोई seat वैकेंट रह जाती है तो special stray vacancy round conduct करवाया जा सकता है, लेकिन वो बाद की बात है। हो सकता है इस बार सीटें वैकेंट ना रहे। MCC ऐसे कुछ इस प्रकार से Counselling का आ, ये शेड्यूल जिस प्रकार से जारी किया है, आ, हर एक राउंड में टाइम दिया गया है, तो मेरे को लग नहीं रहा है कि आगे इसमें सीटें वैकेंट रहने की पॉसिबिलिटी है। तो अभी हमें यही मान के चलना है कि स्पेशल stray round की कोई आशा नहीं है, ये चार राउंड तक ही शेड्यूल दिया गया है इसमें। अब बात कर लेते हैं हम State का और MCC का डेट वाइज शेड्यूल के बारे में। तो ये बताने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो इसके लिए हमारे तीन बुक अवेलेबल हैं, all India, state, ayush veterinary. जो इन बुक्स में फैसिलिटी है, चॉइस लिस्ट दे रखी है 2024 के लिए, उसके अकॉर्डिंग आप चॉइस फिल कर सकते हैं। Round wise, category wise, college wise cut off दे रखी है, जिससे आप Idea लगा सकते हैं कि प्रीवियस ईयर में कौन सी रैंक पे कौन सा कॉलेज मिला था, आपको इस बार कौन सा कॉलेज मिल सकता है। इस, इस प्रकार से चॉइस लिस्ट दी गई है, इस प्रकार से कट ऑफ दी गई है और AIIMS JIPMER के बारे में भी बताया गया है, Central Pool Quota के बारे में भी बताया गया है, डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायरमेंट है उसके बारे में भी समझाया गया है, बॉन्ड और fees, Seat Matrix वगैरह के बारे में भी यहाँ बताया गया है। State की बुक में भी ये सेम फैसिलिटी है, हर एक State के बारे में सब कुछ जानकारी यहाँ पर दी गई है। State का Counselling प्रोसेस, डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड और ayush वेटनरी की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी यहाँ अवेलेबल है। जैसे ही आप मोर पर क्लिक करेंगे, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा इन बुक्स का, या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी इनको डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे ही डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। हमारी पेड सर्विसेज लिमिटेड है, आप उनके लिए भी संपर्क कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम MCC के Counselling शेड्यूल की और State के Counselling की शेड्यूल की। तो यहाँ MCC के जो चार राउंड हैं उन चारों राउंड्स का शेड्यूल जारी हो चुका है डेट वाइज। पहले हम first round के शेड्यूल की बात कर लेते हैं। तो इसमें verification of tentative seat matrix by the participating institute and NMC, इसके द्वारा जो Seat Matrix का वेरिफिकेशन किया जाएगा एनएमसी से और इंस्टीट्यूट से, तो ये इनका इंटरनल है, इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। ये 14 से 16 अगस्त 24 तक होगा, ये MCC द्वारा किया जाएगा, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। registration और पेमेंट की जो डेट है वो 14 अगस्त से लेकर के 20 अगस्त 24 होगी। यहाँ पर ये 21 अगस्त यहाँ गलती से लिखा गया है, जहाँ तक मेरा आइडिया है। तो ये जो registration की डेट होगी वो 20 अगस्त 24 होगी, तो इसमें दोपहर 12 बजे तक होगी और पेमेंट आप 3 बजे तक कर सकते हैं। क्योंकि मैं इसलिए बोल रहा हूं यहाँ 20 अगस्त इसलिए होना चाहिए कि इसमें जो चॉइस फिलिंग की डेट है वो 16 से लेकर 20 अगस्त तक है, तो पहले registration खत्म होगा उसके बाद चॉइस फिल होती है उसमें। तो registration की डेट अगर 31 हो जाती है तो फिर चॉइस फिलिंग की डेट 20 से कोई मतलब नहीं रहता है यहाँ पर। तो ये गलती से ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त लिखा गया है registration का, ये 20 अगस्त होना चाहिए यहाँ पर। अब चॉइस की जो डेट है वो 16 से 20 अगस्त 24 दोपहर ग्यारह बज के पचपन मिनट तक है, आ, ये रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक है। और इसमें आप चॉइस लॉक कर सकते हैं, यानी कि पहले आपको चॉइस लॉक का कोई ऑप्शन नहीं दिया जाएगा। लास्ट वाले दिन, जिस दिन चॉइस फिलिंग की लास्ट डेट होती है उस दिन 4 बजे से लेकर रात को 12 बजे तक, यानी 11:55 तक आप लॉक कर सकते हैं। जो आपने चॉइस फिल की है वो लॉक कर सकते हैं, अदरवाइज वो ऑटो लॉक हो जाती है। अगर आप लॉक भी नहीं कर सकते, आपने चॉइस फिल किया है, लॉक नहीं कर रहे हैं, तो वो ऑटो लॉक हो जाती है, अपने आप लॉक हो जाएंगी वो, इसमें आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। ये रिजल्ट seat अलॉटमेंट का प्रोसेस होगा 21 से 22 अगस्त, ये MCC का इंटरनल काम है, वो seat का अलॉटमेंट का प्रोसेसिंग वो करते रहेंगे। 23 अगस्त को रिजल्ट आ जाएगा और रिपोर्टिंग होगी 24 अगस्त से लेकर 29 अगस्त तक रिपोर्टिंग होगी यहाँ पर। अब जो seat कितनी फिल हुई है, क्या हुआ है, इनका जो इसमें देखा जाएगा, MCC द्वारा देखा जाएगा और State उसमें डाटा फिल करेंगे कि इन कैंडिडेट्स ने ज्वाइन कर लिया है, इन कैंडिडेट्स ने ज्वाइन नहीं किया, इतनी सीटें वैकेंट रहेगी। तो ये MCC के पोर्टल पर इंस्टीट्यूट द्वारा ये सारी इंफॉर्मेशन डाली जाती है। तो ये 30 से 31 अगस्त 24 तक होगा, ये भी इनका इंटरनल मैटर है। हमें तो रिपोर्टिंग डेट इसमें 29 अगस्त ही होगी यहाँ पर। अब यहाँ पर State का first round की बात कर लेते हैं। तो जनरली ऐसा होता है कि MCC का first round पहले होता है और State का first round बाद में होता है। तो यहाँ जो State के first round की कंप्लीट डेट है वो मैं आपको बता दूं, ये 10 सितंबर से स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है, सॉरी 19 अगस्त से स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। ये ये 19 अगस्त से स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है first round की State की, और ये एंड हो जाएगा 29 अगस्त को, 29 अगस्त को। हालांकि ये शेड्यूल अभी दिया नहीं है एनएमसी ने, ये एनएमसी द्वारा जारी किया जाएगा। मैं आपको प्रीवियस ईयर के शेड्यूल के अकॉर्डिंग यहाँ ये एक्सपेक्टेड डेट बता रहा हूं कि State की डेट 19 अगस्त को शुरू होके 29 अगस्त को first round counselling एंड हो जाएगी और लास्ट डेट रिपोर्टिंग रहेगी 2 सितंबर, लास्ट डेट रिपोर्टिंग रहेगी 2 सितंबर first round की। तो ये तो है first round का शेड्यूल। अब हम second राउंड के शेड्यूल की बात करते हैं यहाँ। तो second राउंड के शेड्यूल में मैं आपको बताऊं कि जो seat वेरिफिकेशन का जो प्रोसेस रहेगा इनका इंटरनल वो फोर से फाइव सितंबर रहेगा। अब registration आप इसमें दोबारा कर सकते हैं। registration जिन्होंने फर्स्ट में नहीं किया है वो दोबारा कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि registration चारों राउंड में, first round, second round, third round और स्ट्रे में फ्रेश registration हर कोई कैंडिडेट कर सकता है। जिन्होंने पहले नहीं किया है वो दोबारा से फ्रेश registration कर सकता है। इसमें पहले नहीं किया है तो फ्रेश registration कर सकता है। जिन्होंने पहले registration कर रखा है उनको फ्रेश registration करने की आवश्यकता नहीं है यहाँ पर। तो registration यहाँ MCC का फाइव सितंबर से लेकर टेन सितंबर तक रहेगा, रात बारह, दोपहर बारह बजे तक रहेगा ये। इसके बाद में हम बात करते हैं कि जो पेमेंट है वो दोपहर तीन बजे तक कर सकते हैं आप। इसके बाद में 6 सितंबर से लेकर 10 सितंबर तक यहाँ चॉइस फिलिंग की डेट रहेगी। और लॉकिंग की जो मैंने आपको बताया था कि 6 सितंबर जो लास्ट डेट रहती है उस लास्ट डेट को चार बजे से लेकर रात ग्यारह पचपन तक लॉकिंग की डेट रहती है, आप लॉक कर सकते हैं, अदरवाइज ऑटो लॉक हो जाएगी। यहाँ पर जो इनका इंटरनल प्रोसेस है वो 11 से 12 सितंबर तक रहेगा और 13 सितंबर को रिजल्ट आ जाएगा। 13 सितंबर को रिजल्ट आने के बाद में रिपोर्टिंग टाइम 14 से लेकर 20 सितंबर तक रहेगी यहाँ। और जो इनका वेरिफिकेशन है, कितने seat ज्वाइन की है उनका डाटा, ये इनका इंटरनल मैटर है, वो 21 से 22 सितंबर तक कंप्लीट हो जाएगा। तो ये 20 सितंबर इसकी रिपोर्टिंग डेट रहेगी। अब यहाँ State की बात करते हैं हम। अब यहाँ पर हम State की बात कर लेते हैं कि State का second राउंड का शेड्यूल कब से कब तक रहेगा। तो ये 10 सितंबर से लेकर के, ये 10 सितंबर से लेकर 23 सितंबर तक रहने की पॉसिबिलिटी है। ये शेड्यूल 10 सितंबर से लेकर 23 सितंबर तक रहने की पॉसिबिलिटी है second राउंड के शेड्यूल की। और जो लास्ट डेट ज्वाइनिंग रहेगी State की वो 25 सितंबर तक रहने की पॉसिबिलिटी है। 25 सितंबर तक ये शेड्यूल रहने की पॉसिबिलिटी है। अब बात कर लेते हैं हम थर्ड राउंड की। तो थर्ड राउंड में जो MCC का registration स्टार्ट होगा वो 26 सितंबर से होगा और second अक्टूबर तक रहेगा ये। दोपहर 12 बजे तक पेमेंट की जो फैसिलिटी है तीन बजे से तीन बजे तक रहेगी second अक्टूबर को। इसके बाद में चॉइस जो फिलिंग और लॉकिंग की डेट रहेगी 27 सितंबर से second अक्टूबर 24 रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक। और चॉइस लॉकिंग का मैंने वही बताया, लास्ट डेट को चार बजे से रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक रहती है। प्रोसेसिंग रहेगा तीन से चार अक्टूबर का और पांच अक्टूबर को रिजल्ट आ जाएगा। यहाँ फिफ्थ अक्टूबर को रिजल्ट आ जाएगा। और MCC के थर्ड राउंड की जो रिपोर्टिंग होगी वो सिक्स अक्टूबर से लेकर ट्वेंटी फोर सॉरी ट्वेल्थ अक्टूबर तक रहेगी, यहाँ ट्वेंटी फोर तक। अब मैं आपको यहाँ थर्ड राउंड के State का भी एक बार यहाँ Idea दे देता हूं। State की अगर हम बात करें तो थर्ड राउंड का second अक्टूबर से लेकर टेन अक्टूबर तक ये रहने की पॉसिबिलिटी है। टेन अक्टूबर तक थर्ड राउंड State का रहने की पॉसिबिलिटी है यहाँ पर। और State की लास्ट डेट जो ज्वाइनिंग रहेगी थर्ड राउंड की वो 15 अक्टूबर तक रहने की पॉसिबिलिटी है। जो रिपोर्टिंग की लास्ट डेट रहेगी वो 15 अक्टूबर तक रहने की यहाँ पॉसिबिलिटी है। तो इस प्रकार से State का भी शेड्यूल यहाँ हो सकता है। अब stray vacancy round जो लास्ट राउंड होता है उसकी बात कर लेते हैं। तो stray vacancy round में जो registration की डेट है वो 16 से 20 अक्टूबर तक रहेगी, 16 से 20 अक्टूबर तक रहेगी।
और इसमें जो चॉइस फिलिंग की डेट 17 से 20 अक्टूबर तक यहाँ रहेगी और चॉइस लॉकिंग की लास्ट डेट को चार बजे से लेकर रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक रहेगी, नहीं तो ऑटो लॉक हो जाएगा और रिजल्ट इनका 23 अक्टूबर को आ जाएगा यहाँ पर। और रिपोर्टिंग 24 अक्टूबर से लेकर के 30 अक्टूबर तक रहेगी और इस साल MBBS के admission की जो डेट है वो 30 अक्टूबर 2024 रहेगी। लास्ट डेट जो रहेगी वो 30 अक्टूबर 2024 रहेगी। इसके बाद कोई MBBS admission नहीं होगा अगर स्पेशल राउंड कंडक्ट नहीं होता है तो। State के स्ट्रे की अगर हम यहाँ बात कर लेते हैं तो State का जो स्ट्रे है वो 18 अक्टूबर से 24 अक्टूबर तक हो सकता है। 18 अक्टूबर से लेकर के 24 अक्टूबर तक रह सकता है और इसकी जो लास्ट डेट रिपोर्टिंग की डेट रहेगी इसकी भी 30 अक्टूबर रहेगी, इसकी भी डेट 30 अक्टूबर ही रहेगी, यानी 30 अक्टूबर के बाद में कोई admission नहीं होंगे यहाँ पर। तो ये जानकारी थी MCC के और State के शेड्यूल के बारे में। जैसे ही State का ऑफिशियल शेड्यूल आ जाएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। जैसे ही Counselling की और अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें ताकि हर एक स्टूडेंट तक इस प्रकार की इंफॉर्मेशन मिल सके। तो मिलेंगी नए Counselling की अपडेट के बारे में आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।